Hey guys, welcome back to my channel AG natural beauty. तो गाइस आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी स्किन का, बालों का, हेल्थ का ख्याल भी रख रहे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं जो आप लोगों के लिए रेमेडी लेकर आई हूँ, वो रेमेडी अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ब्लैक स्पॉट्स हो गए हैं, आपके माउथ अराउंड बहुत ज़्यादा ब्लैकनेस हो गई है, या फिर डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो गई है, या फिर आपकी स्किन पर कहीं कहीं बहुत ज़्यादा ब्लैक हो गया है, तो उन सारी चीज़ों को ख़त्म करेगा। और आपके अगर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ गई हैं फेस पर, आप बहुत ज़्यादा बूढ़े से लगने लगे हैं, तो उस प्रॉब्लम को भी ख़त्म करेगी ये रेमेडी। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि गाइस वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, बहुत ही आप लोग के लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए गाइस आपको चाहिए होगा केला, जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। केले में होता है जिंक, पोटेशियम, मैग्नीशियम। केला क्या करता है, आपकी फाइन लाइंस को रिमूव करता है, आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, आपकी स्किन में ग्लो लेकर आता है और आपकी जो भी स्किन में जो डैमेज स्किन होती है उसको भी रिपेयर करता है। तो केला हमारी स्किन के लिए, आप इसको खाइए भी और लगाइए भी, ये बालों के लिए और स्किन के लिए दोनों के लिए बहुत अच्छा होता है, ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो प्लीज़ गाइज़, अगर आप लोगों के घर में केला बच जाता है, सड़ जाता है थोड़ा सा, तो आप लोग फेंक देते हैं, तो उसको फेंकिएगा मत, अब से आप बालों में और स्किन पे उसका यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले छोटा सा एक मैंने यहाँ पर टुकड़ा ले लिया केले का, उसको चम्मच की मदद से मैश कर लिया। आप चाहें तो मिक्सी में भी इसको पीस सकते हैं, अच्छा सा पेस्ट बना सकते हैं। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर सेकंड इंग्रेडिएंट जो है वो है चावल का आटा। जी हाँ गाइस, चावल का आटा। चावल भी आपकी एजिंग की प्रॉब्लम को बहुत हद तक दूर करता है, आपके कलर को फेयर बनाता है, स्किन को ब्राइट वाइट बनाता है, टाइट बनाता है स्किन को। तो बहुत ही अच्छा होता है चावल का आटा हमारी स्किन के लिए। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर थर्ड चीज़ जो है वो लेनी है कच्चा दूध, raw milk. जी हाँ गाइस, raw milk लेना है आपको उतना जितने में आपका ये अच्छे से पेस्ट जो है रेडी हो जाए, क्योंकि जब चावल का आटा आप डालेंगे तो ये पेस्ट को घोलने के लिए आपको जितने भी मिल्क की ज़रूरत हो आप उस हिसाब से अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। बस तीनों चीज़ों को अच्छे से आपको मिक्स करके एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट रेडी कर लेना है। इसको गाइस आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं, आप जैसे इजी लगे आपको वैसे कर लीजिए। तो मैं तो अभी बस चम्मच से ही आपको इस तरीके से मिक्स करके दिखा रही हूँ। अच्छे से केला गाइस अच्छे से मिक्स हो जाता है, चम्मच से भी आप थोड़ी देर करेंगे ना तो घुट जाएगा अच्छे से। और उसके बाद फोर्थ जो है वो आपको लेना है कोकोनट ऑयल। इसके बारे में गाइस क्या कहें, ये आपकी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज रखता है, आपकी स्किन से ये डार्क स्पॉट्स को भी रिमूव करता है। अगर आपने सुना होगा कि कहीं पे जल जाते हैं हाथों में या कहीं पे भी, तो कोकोनट ऑयल लगा लीजिए तो वहाँ पर जले हुए का निशान नहीं पड़ता है। तो जब उस निशान को ये मिटा सकता है तो फिर हमारे ब्लैक स्पॉट्स को क्यों नहीं मिटाएगा गाइस। तो यहाँ पर कोकोनट ऑयल आपको आधा चम्मच से 1 चम्मच के करीब ले लेना है और बस सारी ही चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको इसको अप्लाई करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं ये मेरा मिक्सचर जो है रेडी हो चुका है। अब बात करते हैं कि इसको अप्लाई किस तरीके से करना है। तो आपको अपने फेस को सबसे पहले कर लेना है क्लीन, मेकअप को रिमूव कर देना है। अच्छे से क्लीन करने के बाद गाइस इस पेस्ट को आपको अपने फेस पर लगाना है। गाइस इसको फेस पर अप्लाई करने के बाद आपको 5 मिनट तक हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। उससे क्या होगा, जो आपने चावल का आटा मिलाया उसमें छोटे छोटे से कण होते हैं, वो एक स्क्रब का भी काम करता है। वो आपके ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को अच्छे से रिमूव करेगा और आपकी स्किन को हेल्दी, ग्लोइंग, सॉफ्ट, सफल बनाएगा। तो अच्छे से आपको 5 मिनट तक मसाज करने के बाद इसको आपको अपनी स्किन पर ऐसे ही छोड़ देना है 10 से 15 मिनट तक, जब तक ये हल्का सा ड्राई ना होने लगे। जब ये ड्राई हो जाए उसके बाद गाइस आपको अपने फेस को वॉश करना है और वॉश करने के बाद जो रिज़ल्ट आपको मिलेगा गाइस, आप लोग खुद चौंक जाएंगे कि इतना अच्छा रिज़ल्ट मिला। आप लोग सारे महंगे महंगे फेस पैक मार्केट के जो भी है ना भूल जाएंगे, सच कह रही हूँ गाइस, बहुत ही अच्छा है। और पहली बात गाइस कि अगर आप लोग किसी भी रेमेडी को यूज़ नहीं करते तो आप लोग उसके बारे में अच्छा या बुरा नहीं बता पाएंगे। तो उसको आपको यूज़ करना पड़ेगा, तभी आप उसका बेहतर रिजल्ट बता सकते हैं या खुद फील कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद जो रिज़ल्ट है वो आप फील कर सकते हैं गाइस जब आप इसको यूज़ करेंगे। तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं सभी के कमेंट्स को पढ़ती हूँ, रिप्लाई भी करती हूँ। और गाइस अगर आप लोग पहली बार कोई भी रेमेडी ट्राई करते हैं तो उसका पैच टेस्ट ज़रूर कर लें, लेकिन इसमें कोई भी हार्मफुल चीज़ नहीं है जो आपको प्रॉब्लम कर सकती है। लेकिन गाइस हर किसी की स्किन अलग अलग होती है, कभी किसी को कुछ भी रिएक्ट कर सकता है। तो प्लीज़ पैच टेस्ट ज़रूर लें। वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.